आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
In this question we have given name the rotational analogy of linear acceleration. ठीक, तो अगर हम कहें कोई बॉडी हमारा लीनियर मोशन कर रही थी तो वहाँ पे क्या आएगा, लीनियर acceleration, जिसको हम कहते हैं ए। ए हमारा क्या होता है, लीनियर acceleration. इसको वेक्टर क्वांटिटी होती है, हमारा क्या होता है, लीनियर acceleration. कब आता है, जब कोई भी बॉडी हमारा क्या करे, एक लीनियर मोशन करे या ट्रांसलेशन मोशन करे। इस तरह से मान लेते हमारे पास कोई एक बॉडी थी, इस रो-, स्ट्रेट रोड पे मोशन कर रही थी, इनिशियली बॉडी अभी यहाँ पे थी, ठीक, तो यहाँ पे देखो उसका acceleration ए होगा। अब acceleration क्या होता है, अगर देखो लीनियर मोशन के केस में acceleration इक्वल्स टू होता है हमारे पास D V by D T. D V क्या था हमारे पास, rate of change of velocity. तो ये वी क्या होगा हमारे पास, लीनियर वेलोसिटी, क्योंकि बॉडी हमारा कौन सा मोशन कर रही है, लीनियर मोशन कर रही है, तो हमारे पास होगा लीनियर वेलोसिटी। क्लियर, इसको देख सकते हैं हमारा होगा लीनियर वेलोसिटी। अगर लीनियर वेलोसिटी हमारा टाइम के साथ चेंज होगा, लीनियर वेलोसिटी अगर हमारा टाइम के साथ चेंज होगा तो एक acceleration मिलेगा, वो हमारा क्या होगा, लीनियर acceleration कहलाता है। क्लियर, तो अगर हम कहें वी वेलोसिटी से इस डायरेक्शन में जा रहा था और इसकी वेलोसिटी हमारा चेंज हो रही थी, अगर इसकी वेलोसिटी हमारा टाइम के साथ चेंज होगा तो इस बॉडी पे एक acceleration एक्ट करेगा। अगर ये वेलोसिटी बढ़ रही होगी तो acceleration हमारा वेलोसिटी की डायरेक्शन में होगा, अगर वेलोसिटी घट रही होगी तो acceleration हमारा वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में होगा। बट वो कौन सा acceleration होगा, लीनियर acceleration. अब इसका हमें एनालॉगी बता-, बताना था इन rotational motion. Rotational motion में क्या होता है, कोई भी बॉडी रोटेट करती है किसी भी पॉइंट या लाइन के अबाउट। तो हमने मान लिया हमारे पास कोई एक बॉडी थी, इस तरह से कोई एक बॉल थी, इसको हमने क्या किया, एक रस्सी में बांध के इस तरह से हमने पॉइंट ओ के अबाउट घुमाना स्टार्ट कर दिया। देखो तो यहाँ पे देखो, या मान लेते हैं इस तरह से हमारे पास कोई एक सर्कुलर पाथ था, उस पर कोई एक बॉडी रोटेट कर रही थी। तो यहाँ पे देखो इस समय इसकी जो लीनियर वेलोसिटी होगी वी ऊपर की तरफ होगी। वी हमारा क्या था, लीनियर वेलोसिटी। देखो वही सेम वेलोसिटी जो हमारा वी काम कर रहा था लीनियर मोशन में, तो इस वेलोसिटी की वजह से बॉडी हमारा स्ट्रेट लाइन सीधा जाना चाहेगी, इस बात इस रो-, अ, स्ट्रेट रोड पे जाना चाहेगी, बट ऐसा नहीं होता क्योंकि बॉडी हमारा रोटेट कर रही है। इट मीन्स जो हमारा लीनियर वेलोसिटी होता है किसमें कन्वर्ट हो जाता है, rotational वेलोसिटी में, और उसको हम कहते हैं ओमेगा। लीनियर वेलोसिटी किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ओमेगा rotational वेलोसिटी में। तो वी का सेम काम, वी हमारा कब आता है, ट्रांसलेशन मोशन में, ओमेगा क्या होता है हमारे पास, rotational मोशन में। तो यहाँ से देखो अगर हम कहें acceleration, ये हमारा लीनियर acceleration ऊपर की तरफ होगा, अगर हम कहें वेलोसिटी बढ़ रही थी, वेलोसिटी हमारा इंक्रीज कर रहा था, तो linear acceleration in the direction of velocity आ जाएगा। अब लीनियर acceleration तो ऊपर की तरफ था, बट चूंकि बॉडी हमारा क्या है, रोटे-, rotational मोशन कर रही है, तो लीनियर acceleration किस में कन्वर्ट हो जाता है हमारा, ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है एंगुलर acceleration, जिसको हम कहते हैं अल्फा। क्लियर हो गया। अच्छा, अगर कहें डिस्प्लेसमेंट, कोई भी बॉडी अगर हमारा स्ट्रेट इस तरफ स्ट्रेट लाइन में मोशन कर रही है, यहाँ से इनिशियली यहाँ पे थी, बाद में यहाँ पहुंच गई, उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, एस, ये हमारा क्या होता है, लीनियर डिस्प्लेसमेंट। लेकिन अगर कोई बॉडी rotational मोशन करती है तो देखो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होता है हमारा, उसको कहते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। इनिशियली बॉडी यहाँ पे थी, कुछ देर बाद बॉडी यहाँ पे पहुंच जाएगी। देखो इनिशियली यहाँ पे थी, यहाँ से यहाँ तक कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, थीटा का। थीटा हमारा क्या होता है, थीटा हमारा होता है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो देखो angular displacement, rate of change of angular displacement क्या हो जाएगा हमारे पास, वेलोसिटी। कौन सी वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी। देखो ओमेगा हमारा क्या था, angular velocity in rotational motion, उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, d theta by d t. दोनों को कंपेयर करके पढ़ेंगे ट्रांसलेशन मोशन में जो वेलोसिटी होती है उसकी वैल्यू कितनी होती है हमारे पास? D S by D T. D S क्या था हमारे पास? लीनियर डिस्प्लेसमेंट। अब देखो ये ट्रांसलेशन मोशन में वेलोसिटी v थी, रोटेशनल मोशन में वेलोसिटी किसमें कन्वर्ट हो जाती है? ओमेगा में। और देखो जो डिस्प्लेसमेंट था ट्रांसलेशन मोशन में क्या था? एस था। रोटेशनल मोशन में डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा? थीटा, क्योंकि बॉडी रोटेट कर रही होगी। देखो ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आपको मिलेगा। क्लियर हो गया। अच्छा, ये आ गया हमारे पास वेलोसिटी इन रोटेशनल मोशन। तो देखो अगर आप देखो आपसे कोई पूछे यहाँ पे हमें acceleration का एनालॉगी बताना था, अगर आपको वेलोसिटी का एनालॉगी बताता तो आप क्या कहते हैं? वेलोसिटी हमारा लीनियर लीनियर मोशन में होती है, अगर रोटेशनल मोशन करे तो हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? वो हमारा एंगुलर वेलोसिटी में। तो वेलोसिटी का हमारा एनालॉगी क्या होता है? Angular velocity in linear sorry in rotational motion. अब इस तरह से हमें acceleration की बात करनी थी, तो acceleration ए इक्वल्स टू क्या होता है हमारे पास? D V by D T. ये कौन सा acceleration था? ये हमारा लीनियर मोशन में acceleration था। अगर वही लीनियर मोशन हमारा रोटेशनल मोशन में कन्वर्ट हो जाएगा तो acceleration क्या हो जाएगा? अल्फा, और उसकी वैल्यू कितनी हो जाती है हमारे पास? D omega by D T. Clear हो गया। Rate of change of angular velocity is equals to क्या होगा हमारे पास? Angular acceleration. तो देखो जो हमारा लीनियर मोशन में acceleration होता है और रोटेशनल मोशन में acceleration का एनालॉग क्या हो जाता है हमारे पास? अल्फा। उसको कहते हैं हम एंगुलर, क्या हो जाएगा हमारे पास? वो हमारा हो जाएगा एंगुलर acceleration. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। acceleration क्या होगा? Angular acceleration. तो लीनियर मोशन में हमारे पास जो लीनियर acceleration था उसका एनालॉगी रोटेशनल मोशन में क्या हो जाएगा? एंगुलर acceleration. उसको किसे दिखाते हैं? अल्फा से। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।